हेलो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल में अगर आप पली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं तो सबस्क्राइब जरूर करें और लास्ट तक जरूर देखें सबसे ज्यादा संक्षिप्ट न्यूज की जानकारी के लिए हमारे चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें गुंडा के पूरेमा गाम और एक दिलदला देने वाली वारदात सामने आई है एक गर्भवती महिला वा उन सबके नवजात बच्चों की हत्या कर उन सबके शवों को गन्ने के खेत और फेंक दिया गया बक्रियों की तलाश और गन्ने के खेत और घुसी महिला ने इन शवो पुलिस को दी तो धानेपूर थाने की पुलिस मौके पर पहुंची, महिला की भचान नहीं हो सकी है, पुलिस ने शवों को कबजे और लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भेजा है, धानेपूर थानक शेत्र के पूरे महा गाम की एक महिला सोनवार को हमी बक्रियों को चराने के लिए गाम के बाहर खेत और लेकर गई थी, इसी बिच उसकी एक बक्री गन्ये के खेत और घुस गई, महिला के मुताबित वह हमी बक्री की तलाश और गन्ये के खेत और गई तो उधर उसने एक महिला का शव पड़ा देखा, भगल एक नवजात का शव भी पड़ा हुआ इसके अलावा एक नवजात का शव प्रसव प्रक्रिया के बीच और फंसा था। उसका आधा अंग बाहर निकला हुआ था। इस द्रश्य को देखकर महिला के होश फाक्ता हो गए। मैं चीखते हुए गन्ने के खेत से भागी। उसकी चीख सुनकर आसपास के खेतों और के कारणों का पता चल सकेगा। दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो पूरा देखने के लिए हमें कामेंट्स के जरिये बताए कि वीडियो कैसा लगा। लाइक शेयर और सबस्क्राइब जरूर करें। झाल झाल झाल